Hello everyone, myself Muskan Sharma and welcome you all to the Udit Pharmacy. तो आज हम हमारा D.Pharma 1st year का जो सब्जेक्ट है that is Human anatomy and physiology, उसका जो चैप्टर है सेल, क्योंकि फर्स्ट इंट्रोडक्टरी चैप्टर है, सेकंड कौन सा हमारा सेल चैप्टर है, उसके इंपॉर्टेंट MCQs आज डिस्कस करेंगे कि इस चैप्टर में से क्या इंपॉर्टेंट MCQs बन सकते हैं। तो अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़रूर लाइक करें। आप हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं Udit Pharmacy के नाम से, फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी है फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर पे है तो आप हमें वहां भी फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following is the structural and functional unit of life और बॉडी। हमें बोला है कि इनमें से कौन सा एक स्ट्रक्चरल फंक्शनल, स्ट्रक्चरल मतलब स्ट्रक्चर बना रहा है हमारी बॉडी का, और फंक्शन मतलब बेसिक लेवल से जो हमारी बॉडी का काम करवा रहा है वो चीज कौन सी है, सेल है, टिश्यू है, ऑर्गन है या नन ऑफ the above है। ठीक है, तो देख लेते हैं, एक हमारे पास जनरल लैडर होता है, एक सीढ़ी काइंड ऑफ है, जैसे कि सेल है, काफी सारे सेल एक साथ मिल जाएं तो वो बनाते हैं टिश्यूज, काफी सारे टिश्यूज एक साथ मिल जाएं तो बनाते हैं ऑर्गन्स, और काफी सारे ऑर्गन्स एक साथ मिल जाएं तो बनाते हैं ऑर्गन सिस्टम, और काफी सारे ऑर्गन सिस्टम एक साथ मिल जाएं तो वो बना देते हैं ऑर्गेनिज्म, मतलब ह्यूमन बीइंग या एनिमल। ठीक है, तो ऑर्गेनिज्म की बेसिक यूनिट क्या है हमारी सेल, यही हमारी स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल और फंडामेंटल यूनिट है लाइफ की। So this is our correct answer, cell. Cell क्या है, एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो कि स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट है हमारी बॉडी का। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं endoplasmic reticulum is of how many types. अब हमारे सेल में कुछ ऑर्गेनलीज प्रेजेंट होते हैं, तो हमें पूछा है कि जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो कितनी तरह का है, एक दो तीन चार। तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बेसिकली हमारा दो तरह का होता है, एक होता है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और एक होता है हमारे पास स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब एक रफ क्यों एक स्मूथ क्यों होता है, जो रफ वाला होता है उसके सरफेस पे राइबोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। कौन प्रेजेंट होते हैं, राइबोसोम्स, तो जिसकी वजह से इसको एक रफ अपीयरेंस मिलती है, खुरदरा सा दिखता है। क्यों? क्योंकि राइबोसोम्स प्रेजेंट है। स्मूथ की बात करें तो इसमें राइबोसोम्स एब्सेंट होते हैं, तभी इसकी जो सरफेस है वो हमें स्मूथ दिखती है, तो राइबोसोम्स एब्सेंट। तो दो तरह के होते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, रफ होता है और एक स्मूथ होता है। तो करेक्ट क्या है हमारा, ऑप्शन टू, ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्या बोला है, which is also called as suicidal bag of the cell. किसको सुसाइडल बैग बोला जाता है सेल का, राइबोसोम को, लाइसोसोम को, माइटोकॉन्ड्रिया या इनमें से किसी को भी नहीं। तो देख लेते हैं, हमारे सेल में एक स्ट्रक्चर होता है जिसको बोलते हैं लाइसोसोम। क्या बोला जाता है, लाइसोसोम।
इसके अंदर बहुत सारी हाइड्रोलिटिक एंड डाइजेस्टिव एंजाइम्स होती हैं। हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स बोल सकते हैं या उन्हें बोलते हैं डाइजेस्टिव एंजाइम्स, ठीक है। ये बहुत ही पावरफुल एंजाइम्स होती हैं, बहुत ही शक्तिशाली एंजाइम होती हैं। ये क्या करती हैं, कोई भी जैसे फॉरेन पार्टिकल सेल में एंटर होता है तो उसको क्या कर देती है, इंस्टेंट कोई बाहर से चीज आ गई जो बिल्कुल सेल में चाहिए ही नहीं थी, तो उसको क्या करेंगे, एनगल्फ करेंगे और ये एंजाइम्स उसको खा जाएंगे, उसको तोड़ देंगे बिल्कुल ही, ठीक है। तो लाइसोसोम के अगर बाय चांसली लाइसोसोम सेल में ही फट गया, रप्चर हो गया, ठीक है, और जब रप्चर हो जाएगा, फट जाएगा, तो ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम कहाँ निकल आएंगे, सेल में निकल आएंगे, ठीक है, और पूरे सेल को ही ये क्या कर देंगे, डाइजेस्ट कर जाएंगे, पूरे सेल को ही खा जाएंगे। तो सुसाइडल बैग्स इन्हें इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये सुसाइड मतलब खुद के सेल को ही खुद खा जाते हैं, that is why ये बोला जाता है suicide. So our correct answer is lysosome. Lysosomes are also known as suicidal bags of the cell, ठीक है। तो अगर आपको ये सारी चीजें डिटेल में पढ़नी है तो हमारी Udit Pharmacy क्लासेस की ऐप है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इ-, आप इस ऐप को डाउनलोड करके आप देख सकते हैं, वहाँ पे हमने D pharma 1st year and D pharma 2nd year के वीडियो लेक्चर्स आपको कंप्लीट मिल जाएंगे। अगर आपको कोई भी इस कोर्स से रिलेटेड क्वेरी है तो आप इस नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्या बोला, power house of The Cell. हमारे सेल का पावर हाउस कौन है? पावर हाउस एक ऐसी जगह होती है जहां से एनर्जी मिलती है, पावर मिलती है हमको, ठीक है। तो सेल में एक हमारा ऑर्गेनली होता है जिसको बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। क्या बोला जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया। और ये क्या प्रोड्यूस करता है, ये प्रोड्यूस करता है एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट ये प्रोड्यूस करता है। और एटीपी हमारे सेल का क्या है, पावर। सेल को कुछ भी काम करना है, सेल को खाना है, सेल को कुछ डाइजेस्ट करना है, सेल को मूव करना है, इधर उधर जाना है, तो ये सारी पावर, अ, एटीपी की फॉर्म में जो सेल है वो यूटिलाइज करता है। तो जब बनाता एटीपी, एटीपी पावर का काम कर रहा है, तो पावर हाउस कौन होगा, माइटोकॉन्ड्रिया, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया हमारा एटीपी बनाता है। So our correct answer is mitochondria, ठीक है। नेक्स्ट मूव करते हैं, क्या लिखा है, function of cell membrane. Cell membrane का काम क्या होता है? सेल मेम्ब्रेन का एक बहुत इंपॉर्टेंट काम होता है कि जैसे ये है, किसी भी चीज की मेम्ब्रेन का काम क्या है, जो भी उसके अंदर का कंटेंट है उसको क्या करना, प्रोटेक्ट करके रखना। प्रोटेक्ट, क्योंकि एक एक कैप्सूल सा बना लेता है, एक बैरियर सा बना लेता है आउटर एनवायरनमेंट में, आउटर एनवायरनमेंट में और इनर एनवायरनमेंट में क्या कर लेता है, एक बैरियर सा बना लेता है बीच में, ठीक है। तो function of cell membrane, cellular digestion नहीं जी, सेलुलर डाइजेशन हमारा करता कौन है, लाइसोसोम करता है, ठीक है। ऑटोलिसिस भी हमारा वही करता है, स्टोरेज ऑफ एटीपी हमारा ये नहीं करता, सेल को प्रोटेक्ट करने का काम हमारा कौन करता है, सेल मेम्ब्रेन करता है, ठीक है।
नेक्स्ट मूव करते हैं, सेल वॉल इज, हमें बोला सेल वॉल क्या है, सेमी परमिएबल है, परमिएबल है, बोथ ए एंड बी है, नन ऑफ द अबव है। देखो जो इन दोनों टर्म्स का मतलब क्या है, सेमी परमिएबल, सेमी मतलब हाफ, परमिएबल, ओके। और पहले जान लेते हैं परमिएबल का मतलब क्या है, कि जैसे ये मेम्ब्रेन है ये किसी भी चीज को अपने अंदर आने जाने दे रही है, इसके अंदर कोई चीज़ है उसको बाहर जाने देगी, बाहर से कोई चीज़ है उसको अंदर आने देगी, तो ये क्या है, परमिएबल मेम्ब्रेन, ठीक है, किसी भी चीज़ को। लेकिन सेमी परमिएबल है कि वो कुछ को ही अंदर जाने देगी, हर एक को अंदर नहीं जाने देगी और हर एक को बाहर भी नहीं जाने देगी, कुछ को ही बाहर जाने देगी। तो सेमी मतलब हाफ, कि आधी परमिएबल है कि कुछ को तो अलाउ कर देती है, कुछ को अलाउ नहीं करती। तो हमसे पूछा कि सेल वॉल क्या होती है, सेमी परमिएबल होती है कि परमिएबल होती है, दोनों होती है। So our correct answer is semi permeable. जो सेल वॉल है वो क्या है, सेमी परमिएबल है कि वो कुछ सब्सटेंसेस की मूवमेंट को ही आने जाने देती है अपने में से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, which part has genetic material in it. ऐसा कौन सा सेल का पार्ट है जिसमें जेनेटिक मटेरियल होता है, न्यूक्लियस, माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्गी बॉडी या none of the above. Genetic material हमारा होता है या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा, ठीक है। ये हमारे क्या जेनेटिक मटेरियल, इन्हीं में ही हमारा जीन्स होता है जो आगे हेरिडिटी में पास होता है और न्यू ऑर्गेनिज्म के करेक्टर्स बनाता है। तो जेनेटिक मटेरियल हमारा माइटोकॉन्ड्रिया तो पावर हाउस है, गोल्गी बॉडी से हमारा पैकेजिंग का काम करता है, नन ऑफ द अबव है नहीं, तो न्यूक्लियस आवर करेक्ट आंसर। जो न्यूक्लियस होता है सेल में सबसे बड़ा पार्ट होता है, उसी के अंदर हमारा जेनेटिक मटेरियल यानी कि डीएनए या आरएनए हमारा प्रेजेंट होता है। So our correct answer is nucleus, ठीक है। So this is all about today's video. Hope आपको अच्छे से समझ आ गया हो डिटेल में। अगर आपको कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.